अस्सलाम अलेकुम व्योर्स कैसे हैं आप आप देख रहे हैं बायोटोनिक बाय हनीफ व्योर्स कल हमने आपको बताया था बायोजिकल मलीक्यूल्स के बारे में और आपको on the basis of structure इसकी दो टाइप्स बताई दी कौन कौन सी थी दो टाइप्स बिल्कुल ठीका आपने औरगनिक मलीक्यूल्स और दूसरे थे इन औरगनिक मलीक्यूल्स औरगनिक मलीक्यूल्स क्या होते हैं the molecules of hydrocarbon and their derivatives यह निए ऐसे molecules जो carbon hydrogen और उनके derivatives यह निए उनसे बने हों जो compounds वो थे organic molecules अब living organism के अंदर बहुत सारे organic molecules मौजूद होते हैं अब carbon की कौन सी यसी property है कि जो carbon के इतने compounds बनाने में helpful है तो आज हम carbon की वो unique properties जो है वो discuss करेंगे कौन सी property है याज का हमारा topic है importance of carbon तो व्योर्स carbon जो है यह एक tetravalent atom है tetravalent tetravalent का मतलब क्या हुआ tetra का मतलब होता है 4 valent mean valency यनि the element which has valency 4 जिसकी valency जो है वो कितनी होती है 4 यह आप यूँ भी कह सकते हैं कि जिसके valence shell में 4 electron हो उसको क्या बोलेंगे tetravalent तो इसका मतलब यह 4 covalent bond बनाने की ability रगता है covalent bond is a type of chemical bond which is found by sharing of electron between the atoms यह आपने पढ़ा होगा previous classes में कि जो sharing of electron से जो bond बनता है उसको बोलते हैं covalent bond जैसे hydrogen और chlorine की अगर बात करें तो दोनों atom जो है वो एक एक electron share करते हैं तो यह जो bond बनता है जिसको एक line से show किया गया है इस bond को covalent bond कहेंगे तो carbon जो है यह बहुत ज़्यादा compound बनाने की ability रखता है उसकी दो वजुआत है मैं आपको बताता हूं कौन कौन सी नमबर एक तो यह है कि carbon जो है उसकी valency 4 है चार valency है यह ज़्यादा valency है चार bond बनाने की चलायत रखता है चार मुक्तलित किसम के atom से मिल सकता है यह आपस में भी मिल सकता है ठीक हो गया और दूसरा यह कि carbon carbon bond is much stronger than any other atom यह जो bond है जो carbon और carbon के दर्मयान बना यह stronger होता है इसलिए carbon has property to bond with itself to form long chain and rings यह लंबी chain वाले molecules भी बना सकता है और ring structure भी बना सकता है branch structure भी बना सकता है इस ability को बोलते हैं catination यह भी आपने शायद previous classes में बढ़ा हो catination क्या मतलब हुआ इसका catination के definition क्या होगी the ability of carbon atoms to form bonds with itself to form long chain and rings is called catination तो carbon में एक property है catination की यह दो properties की वज़ा से यह क्यों उसकी विलेज़ी चाहर है और दूसरा है क्यार्वन carbon bond जो है वो stronger है तो इसी लिए carbon के बहुत ज्यादा molecules बनते हैं जैसे मैं आपको बताता हूँ जैसे suppose करें कि यह carbon atom जो है यह long chain बना रहे जी long chain अब मैंने आपको बताया कि carbon की frequency 4 है इसका मतलब यह चार पूलन बांड बनाने की ability रखता है तो यह चार बांड पूरे कर दें इसके आप hydrogen जो है वो एक बांड बनाने की ability रखता है इसी तरह यह चार बांड पूरे होगे इस carbon के चार बांड पूरे होगे इस carbon के भी चार बांड पूरे होगे इसी तरह यह chain आगे भी जा सकती है ठीक है इस ability को बोलते हैं catination अब कितने carbon इसमें लगे हुए है छे carbon लगे हुए है तो इसको hexane कहेंगे एन hexane कहेंगे तो यह है unbranched structure यह तो मैंने छे बनाए न इस तरह बहुत से carbon atom जो है वो जॉइन हो सकते हैं hundreds more than hundreds carbon atom जो है वो जॉइन होके लंबी chain वाले molecules भी बना सकते हैं यह मैंने छे की chain बनाके रोट दिया उसको अच्छा यह तो होगी long chain straight chain अब यह straight chain की बजाए यह को ब्रांच्ट भी हो सकती है यानि मैंने आपको बनाया था ना कार्बन के साथ बांड बना सकता है ऐसे भी बना सकता है तो अब अगर देखें तो carbon का एक बांड यह है तो इसके तीन तरह हाइडरोजन सही है इस carbon के तीन बांड है तो एक हाइडरोजन इस carbon का एक bond है तो तीन hydrogen इस carbon का भी एक bond है तो तीन hydrogen तो ये हो जाएगी branched hydrocarbon ये है branched ठीक है तो carbon जो है ये branched structure भी बना सकता है और straight chain structure भी बना सकता है ठीक है और तीसरी किसम हो सकती है ring structure बना सकता है carbon जैसे ये कार्बन यह मैंने आपको जो सबसे जो famous ring है वो बना के आपको दिखा रहा हूं जिसको बोलते हैं Benzene ring एक के बाद एक bond जो है वो आपने double covalent bond जो है वो बनाना है तो अब इस carbon की अगर बात करें तो तीन hydrogen, तीन bond बने हुए है एक hydrogen इसके साथ attached होगा चार पुरे इसके साथ भी एक इसके साथ भी एक इसके साथ भी एक इसके साथ भी एक hydrogen और इसके साथ भी एक hydrogen तो ये structure बन गया C6H6 ये structure है ring structure ठीक है तो carbon देटों long chain बना रहा straight chain, fringe jump या फिर ring structure बना रहा तो मुफलिफ किसम की structure बनाने की वज़ा से carbon की variety है compounds की ठीक हो गया अब carbon यह तो carbon जो है न आब carbon जो है न वो आपको मैंने तीन example दी के long chain, straight, ring structure और branch structure तीन carbon जो है इसके इलावा hydrocarbon के इलावा carbon दूसरे element से भी मिलता है जिन में hydrogen, जिन में oxygen, जिन में nitrogen है, phosphorus है, sulfur है तो इन सब elements के साथ भी carbon जो है वो combine होता है, covalent bond बनाता है तो इसलिए carbon की variety है, compounds की, variety है compounds की इसकी example तो मैं आपको दे चुपा, ठीक है? अब carbon जो है यह oxygen से भी मिलता है जैसे हम पढ़ेंगे glycosidic linkage में, glycosidic linkage आगे topic आ रहा है हमारा carbohydrates, उसमें आपको बताएंगे कि दो monosacrides जो है, वो मिलते हैं, तो उनके दरम्यान जो link बनता है वो glycosidic link होता है, और यह जो glycosidic link है, यह दो monosacrides को जोडने का काम करता है तो वहाँ carbon जो है वो oxygen से भी मिल रहा, चीक, इसी तरह carbon जो है वो nitrogen से भी मिल रहा यह जैसे amino acids में, amino acids, सही है, amino acids में हम आपको structure बताएंगे, जब protein पढ़ेंगे तो वहाँ आपको बताएंगे कि nitrogen के साथ भी carbon का ovalent bond बनता है इसी तरह phosphorus and sulfur, यह lipids में पढ़ेंगे, phospholipids में, तो phospholipids में carbon जो है, इन elements के साथ भी combine होता है तो carbon ना सिर्फ carbon के साथ combine होता है, बलके carbon hydrogen के साथ भी combine होता है, carbon oxygen के साथ भी combine होता है, nitrogen, phospholipids और sulfur के साथ भी combine होता है तो इसी दिए carbon की variety है compound की, organic compounds की बहुत ज़्यादा variety है अब अगर variety के हिसाब से बात करें, तो carbon के दो तरह के molecules बनते है एक होते हैं macromolecules, यहीं बहुत बड़े molecules बनते हैं अब यह जो carbon के जो बड़े molecules होते हैं, जिनका molecular size बड़ा होता है, जिनका molecular weight ज्यादा होता है वो होते हैं insoluble in water, जैसे starch, जैसे glycogen, जैसे lipids, यह क्या हैं? यह हैं insoluble in water, पानी में हल नहीं होते तो यह या तो structure बनाने में use होंगे, structure of cell कहलें, यह structure of organelle बनाने में use होते हैं जैसे आपने previous classes में पढ़ा हुआ है, cell membrane या cell wall, cell wall की structure काईटन या cellulose से बनी होती है तो cellulose जो है यह भी बड़ा carbon का compound है, इसी तरह काईटन की बनी हुई cell wall हो सकती है, तो यह जो है यह पानी में चुक्के हल नहीं होते इसी लिए, यह cell की structure बनाने में use होंगे, या फिर यह होगा, कि जब ज़रूरत पड़ेगी, तो यह फिर dissociate होके, टूट कर, छोटे माली गुल बनाते हैं जैसे glycogen यह टूट कर glucose बनाएगी, तो energy provide करेगी, ATP की form में energy provide करेगा, glucose ठीक है, तो यह structure बनाने में भी use हो सकते हैं, या energy production में भी use हो सकते हैं, ओके, दूसरा छोटे molecules हैं, जिनका molecular size छोटा है, micromolecules, तो यह micromolecules जो है, यह एक तो मैंने आपको बताया कि energy provide करेंगे, जैसे glucose है, तो glucose है, एक glucose का molecules जब हम इसकी oxidation पढ़ते हैं, यानि बायोर्टेटिक्स में आपको इसकी detail भी बताएंगे, तो ATP जो है, इससे release होती है, ATP, जो के energy packet है, वो energy को हम use करेंगे different purposes के लिए, ठीक है, तो एक तो इससे energy बनती है, ओके, और दूसरा यह कि जब जो excessive glucose होगे, जब glucose की मिगदार बोड़ी में ज्यादा हो जाए, तो glucose फिर store होता है, store होगा in the form of glycogen, human being में, तो यह conversion हो जाएगी दुआरा macromolecules में, यानि फिर unite होके, यह macromolecules बना रहे हैं, इसी तरह plants की अगर हम बात करें, तो वो stars की form में जो है, वो glucose store होगा, excessive glucose store होगा, या फिर यह convert हो जात है, तो lipids की form में convert हो जाता है, तो interconversion आपको कल भी बताया था, interconversion भी इनकी हो सकती है, तो anyways, यह दो तरह के molecules आपको बताए, carbon के, size के हवाले से देखा जाए तो, यह जो है ना important long question है, importance of carbon, यह चार नमबर गली पेपर में आ सकता है, लहाज़ा जब हम चार नमबर गली लि बताएं, फिर carbon जो है वो है क्या, फिर उसके बाद catenition, उसकी बजा, फिर branched, unbranched और जो cyclic है, compounds उनकी example दें, उसके बाद इसकी detail लिखें के carbon जो है, उसकी bonding, इसकी साथ possible bonding है, और फिर उसके बाद molecules की types लिख दें, तो यह आपका long question बन जाएगा, importance of carbon, कैसा रहा आगा अगर आप channel पे नए हैं तो subscribe करें, bell, icon को click करें, ताकि हर आने वाला नया notification आपको मिलता रहे, और आप उससे मुस्तफिद होते रहें, देखते रहें, Biotonic by Hanief, मिलते हैं next video में, अल्ला हाफिज